Rajasthan के सियासी घमासान में आज का दिन बेहद अहम साबित हो सकता है। राजस्थान हाईकोर्ट Sachin Pilot की याचिका पर कुछ देर में फैसला सुना सकता है। Sachin Pilot ने खुद समेत 19 विधायकों को अयोग्य ठहराए जाने के स्पीकर के नोटिस को दी है चुनौती। Sachin Pilot की याचिका में 19 विधायकों को अयोग्य ठहराए जाने के स्पीकर के नोटिस को पार्टी के अंदरूनी मामलों में दखल और अभिव्यक्ति की आजादी के खिलाफ बताया गया है। वहीं स्पीकर सीपी जोशी की तरफ से दलील दी गई कि नोटिस देना उनका संवैधानिक अधिकार है और उसे चुनौती नहीं दी जा सकती। स्पीकर सीपी जोशी ने सुप्रीम कोर्ट में हाईकोर्ट की प्रक्रिया पर रोक लगाने के लिए याचिका भी दी थी, जिस पर सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाने से इनकार कर दिया। हालांकि हाईकोर्ट आज जो भी फैसला देगा उस पर अमल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ही होगा। भवानी हमारे सिंह भवानी सिंह हमारे सहयोगी लाइव इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। भवानी, सबसे पहले ये बताइए कि राजस्थान हाईकोर्ट से क्या अपडेट है? भवानी, आवाज मिल रही है आपको? चलिए भवानी की तरफ हम रुख करेंगे, लेकिन इस सबके बीच आपको बता दें आज बेहद अहम दिन, क्योंकि आज राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया जा सकता है Sachin Pilot की याचिका पर, जिसमें Sachin Pilot ने यह कहा है कि दरअसल जो याचिका दी गई है वो अंदरूनी मामलों में दखल है और साथ ही अभिव्यक्ति की आजादी के खिलाफ है। और आइए बात करते हैं हाईकोर्ट में अगर फैसला आ जाता है तो फिर उसका गहलोत और पायलट गुट पर असर क्या होगा। चलिए पहली स्थिति आपको दिखाते हैं। अगर कोर्ट स्पीकर के नोटिस पर रोक लगा देती है या फिर उसे रद्द कर देती है तो ऐसी स्थिति में सीएम गहलोत विधानसभा सत्र बुला सकते हैं, जहां वो फ्लोर टेस्ट में बहुमत साबित कर सकते हैं। बीजेपी पायलट गुट अगर एक साथ मिलकर उनके खिलाफ वोट करें भी तो भी उनको बहुमत मिल सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि राजस्थान विधानसभा में कुल 200 सीटें हैं और 101 सीट का दावा गहलोत की तरफ से किया जा रहा है। भवानी हमारे सहयोगी एक बार हमारे साथ फिर से जुड़ गए हैं। राजस्थान हाईकोर्ट से इस वक्त क्या अपडेट है भवानी? चलिए आवाज उनकी हम तक नहीं पहुंच पा रही, एक बार फिर से हम कोशिश करेंगे भवानी से जानने की कि इस वक्त राजस्थान हाईकोर्ट से अपडेट क्या है, क्योंकि अब से थोड़ी देर बाद आ सकता है फैसला। राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से सुनवाई हुई थी, फैसले को सुरक्षित रख लिया गया था, लेकिन यह आदेश दिया गया था कि जो पायलट समेत 19 विधायक हैं उनके खिलाफ 24 जुलाई यानी आज तक कोई भी एक्शन नहीं लिया जा सकता। इसी पर आज फैसला देगा राजस्थान हाईकोर्ट।